हम और आप दिगंबर जैनाचार्य श्री पूज्यपाद स्वामी विरचित जैनेन्द्र व्याकरण का अध्ययन कर रहे हैं और इस जैनेन्द्र व्याकरण में हम और आप हम और आप दिगंबर जैनाचार्य विरचित कातंत्र रूपमाला का अध्ययन कर रहे हैं और इस कातंत्र रूपमाला के अध्ययन में पूर्वार्ध भाग पंचसंधि, पूर्वार्ध भाग व्यंजनांत स्वर संधि और पूर्वार्ध भाग व्यंजनांत सुबंत प्रकरण हमारा चल रहा है। इस व्यंजनांत शब्दों में आज हम हकारांत शब्द की ओर बढ़ रहे हैं। पूर्व सिद्धो वर्ण समामनाया सूत्र के अनुसार हम धीरे धीरे आकार से चालू होकर हकार पर्यंत शब्द पर पहुंच चुके हैं। तो हकारांत शब्द में हमारे बीच में मधुलिह शब्द है। शहद के चाटने वाले को मधुलिह कहते हैं। अब यहाँ पर नए सूत्रों की कोई आवश्यकता नहीं है, पुराने सूत्र ही यहाँ पर लग रहे हैं। सर्वप्रथम मधुलिह शब्द से सी विभक्ति के आने पर सर्वप्रथम सूत्र लगता है हसस शांते जादि नाम डा, और हसस शांते जादि नाम डा सूत्र के माध्यम से हा के स्थान पर डा आदेश होता है। मधुलिह धन सा, हा के स्थान पर डा आदेश हो जाएगा मधुलिट धन सा। यहाँ पर व्यंजनाच्य सूत्र के माध्यम से हम सी विभक्ति का लोप कर देंगे।
और वा विरामे सूत्र के माध्यम से टा और डा रूप दो रूप रखकर मधुलिट मधुलिड ये दोनों प्रयोग सिद्ध होते हैं। अब हम स्वर वाली विभक्तियां लेकर आते हैं। तो स्वर वाली विभक्तियों के आने पर कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, सीधी विभक्तियां जुड़ती चली जाती हैं। तो विभक्तियां जुड़ने पर व्यंजन स्वरम परवर्णम नए सूत्र के माध्यम से शब्दों की सिद्धि होती चली जाती है। द्विवचन में औ विभक्ति के आने पर मधुलिहौ, जस विभक्ति के आने पर योनुबंधो प्रयोगी से अस शेष रहने पर व्यंजन स्वरम परवर्णम नयेत और मधु लिहा रेप शोर विसर्जनीय। संबुद्धि में इसी प्रकार मधुलिट मधुलिड मधुलिहौ हे मधुलिहौ हे मधुलिया। अब उसके बाद में अम विभक्ति के आने पर मधुलिहम मधुलिहौ और मधुलिया। टा विभक्ति के आने पर मधुलिहा। अब भ्याम विभक्ति आती है और जब भ्याम विभक्ति आती है तो नया कुछ काम होता है और नया जो काम होता है बस उसी का नाम है हसस शांते जादी नाम डा। और हसस शांते जादी नाम डा से जो हा है उसके स्थान पर डा आदेश हो जाएगा और डा आदेश होने के बाद में शब्द जुड़ जाएगा मधुलिड भ्याम। फिर मधुलिड भी भीष्म विभक्ति के आने पर भी रेप शोर विसर्जनीय सूत्र लगाकर मधुलिड भी प्रयोग सिद्ध होता है। चतुर्थी विभक्ति के एक वचन में गे विभक्ति आएगी और योनुबंधो प्रयोगी के माध्यम से गा का अनुबंध लोप होकर मधुलिहे प्रयोग सिद्ध होता है। भ्याम विभक्ति के आने पर हसस शांते जादी नाम डाह सूत्र के माध्यम से डा आदेश होकर और रेप शोर विसर्जनिया लगाकर मधुलिडभ्याह। पंचमी विभक्ति में गसी घस विभक्ति के आने पर गसी घस विभक्ति के आने पर योनुबंधो प्रयोगी से अस्वचः और यहाँ पर भी व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत सूत्र के माध्यम से शब्दों को जोड़ दिया जाएगा और रेप शोर विसर्जनीय कर दिया जाएगा तो शब्द बनेगा मधुलिया। भ्याम आदि विभक्तियों में मधुलिट भ्याम, मधुलिट भी। और इसी प्रकार से टा विभक्ति के आने पर मधुलिट मधुलिहा, ओस विभक्ति के आने पर मधुलिहु और उसके बाद में मदिल मधुलिहाम। सप्तमी विभक्ति के एक वचन में मधुलिही और ओस विभक्ति के आने पर मधुलिहो और उसके बाद में भ्याम सुप विभक्ति के आने पर हसस शांते जाति नाम डा डा आदेश किया जाएगा और अघोषेश वसीटाम प्रथमा अर्थात अघोषे प्रथमा, अघोषे प्रथमा से डा के स्थान पर टा आदेश किया जाएगा और टा आदेश करने के बाद में टात सुप्ता देर वा, टात सुप्ता देर वा सूत्र के माध्यम से टाके जो टा से परे तकार का आगम हो जाता है। तो तकार का आगम हो जाने पर मधुलिट सुहु, और ये तकार का आगम विकल्प से होता है। मधुलिट सु और मधुलिट सु, इस प्रकार से दो शब्दों की सिद्धि होती है। अब हकारांत शब्दों में इसी प्रकार से इस पुष्पली है शब्दों के प्रयोग जानना चाहिए। अब नया शब्द हमारे बीच में है गोदूहे। अब गोदूह शब्द में भी हा अंत में है, हकारांत शब्द है, और हकारांत शब्द में हमें हसस शांते जाति नाम डा सूत्र की प्राप्ति है, परंतु आने आगे आने वाला सूत्र जो दादेर हस्य गा, ये कहता है कि दा है जिसके आदि में और अंत में है हा, ऐसे शब्द को गा आदेश होता है। यानी कि हसस शांते जाति नाम डा सूत्र के माध्यम से जो डा आदेश होना था उसको बात करके ये सूत्र कहता है दादेर हस्य गा, अर्थात हा के स्थान पर गा आदेश होता है। अब गा आदेश होने पर थोड़ा सा ध्यान रखना है हमें कि इस शब्द में जो गो दुह शब्द है वो गो माने गाय, बैल इत्यादि, तो गो तो उपपद है और दुहे प्रपूर्णे धातु से शब्द बना है दुह। अब दुह में रहने वाला जो ऊ है और उसके पूर्व रहने वाला जो दा है, तो ये सूत्र हमारे बीच में यानी कि पूर्व धातु का आदि तृतीय वर्ण होना चाहिए और उसके बाद अंत में हकारांत या चतुर्थ अक्षर के होने पर एक पूर्व में सूत्र हमने पढ़ा है, धा चतुर्थांतस्य धातु तृतीयादे रादि चतुर्थत्व मकृतवत।
इस सूत्र का थोड़ा सा हमें स्मरण रखना है और स्मरण रखते हुए जो वर्ग का पहला अक्षर है, यानी कि किसी भी धातु के आदि में जो तृतीय अक्षर है और उसके अंत में हकार अथवा चतुर्थ अक्षर के होने पर उस तृतीय अक्षर को चतुर्थ आदेश हो जाता है। चतुर्थ आदेश होने का मतलब है जो गो दुहु, दुहु में दा है, उस दा के स्थान पर धा आदेश हो जाएगा। ये काम हमें पूर्व सूत्र से स्मरण में रखना है। सूत्र है हा चतुर्थांतस्य धातोस तृतीयादे रादि चतुर्थ मकृतवत। ये सूत्र कहता है कि हा और चतुर्थांतस्य अंत में हकार हो अथवा चतुर्थ अक्षर हो और धातु के आदि में तृतीय हो, यद्यपि ये धातु अब नहीं है लेकिन पूर्व में धातु थी, कुवंता त्यजंता धातुत्वम न त्यजंती, अर्थात कुप्रतांत शब्द अपने धातुत्व स्वभाव को नहीं छोड़ते हैं। तो यहाँ पर जो दा है उसको धा हो जाएगा और दादेर हस्य गा सूत्र के माध्यम से गा आदेश होगा और वा विरामे सूत्र के माध्यम से गा और का होकर गोधुक गोधुग ये प्रयोग सिद्ध होते हैं। अब ये अपने को ध्यान रखना है। हा चतुर्थांतस्य धातोस तृतीयादे रादि चतुर्थ मकृतवत, ये सूत्र नंबर 289 नंबर है। और ये सूत्र जब ही लगता है कि जब सामने विराम हो अथवा व्यंजन हो, विराम और व्यंजन के होने पर ही धातु के आदि में रहने वाला तीसरा अक्षर चतुर्थ हो जाता है। यानी कि भ्याम भेस भ्याम भेस और सुप, जहां जहां हकार के स्थान पर डकार गकार आदेश किया जाएगा, दादेर हस्य गा। उन्हीं स्थानों पर जो आदि में रहने वाला तीसरा अक्षर है उसको चतुर्थ हो जाता है, ऐसा जानना चाहिए। तो गोधुक गोधुक द्विवचन में अविभक्ति के आने पर व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत लगाकर शब्द को जोड़ दिया जाएगा। अब इसमें कोई नया कार्य हमें नहीं करना है, ना दा के स्थान पर धा करना है, क्योंकि व्यंजन और विराम यहाँ पर नहीं है, और ना दादेर हस्य गा लगेगा, क्योंकि यह भी व्यंजन आदि कहता है विराम और व्यंजन के होने पर। तो यहाँ पर स्वर है, इसलिए गो दुहौ, बहुवचन में गो दुहा, संबोधन में भी इसी प्रकार हे गो धुक, ए गो धुक, हे गो दुहौ, हे गो दुहा, द्विवचन में गो दुहम, गो दुहौ, गो दुहा, तृतीया में गो दुहा। अब भ्याम विभक्ति आएगी, तो भ्याम विभक्ति में फिर हमें सावधानी रखना है कि सर्वप्रथम तो हमें हसस शांति जाति नाम डा सूत्र की प्राप्ति करके हा के स्थान पर डा आदेश प्राप्त करना है। दूसरे नंबर पर सूत्र आया दादेर हस्य गा, इस सूत्र के माध्यम से हा के स्थान पर गा आदेश हो जाएगा और जहां गा आदेश किया जाएगा वहां हा चतुर्थांतस्य धातोस तृतीयादे रादि चतुर्थ मकृतवत सूत्र के माध्यम से पूर्व में रहने वाला जो तृतीय दकार है उसको धकार आदेश होकर गो धुग्भ्याम प्रयोग सिद्ध होता है। विश्व विभक्ति के आने पर भी हमें यही काम करना है, परंतु रेप शोर विसर्जनीय लगाकर चकार के स्थान पर विसर्ग आदेश करने पर गो धुग भी चतुर्थी विभक्ति के एक वचन में गो दुहे भ्याम आदि विभक्तियों में गो धुक भ्याम गो धुक भ्या। पंचमी विभक्ति में गो दुहा गो धुक भ्याम गो धुक भ्या। षष्ठी विभक्ति में गो दुहा गो दुहो गो दुहाम। सप्तमी में गो दुही गो दुहो। और शुभ विभक्ति के आने पर अब थोड़ा सा और सावधानी रखनी है। गो दुहे धन सुप, यहाँ पर सर्वप्रथम हसस शांते जादी नाम डाह सूत्र की प्राप्ति है, परंतु दादेर हस्यगा सूत्र के माध्यम से हा के स्थान पर गा आदेश हो जाएगा और जहां हा के स्थान पर गा आदेश होगा वहां पर सूत्र है हा चतुर्थांतस धातुस तृतीयादे रादि चतुर्थ म कृतवत, और इसके माध्यम से जो प्रारंभ में रहने वाला दा है उसके स्थान पर धा आदेश हो जाएगा। गो धुक धन जो सा है सुप। अब यहाँ पर अघोषे प्रथमा हमने लगाया, गा के स्थान पर का आदेश किया है, तो यहाँ पर सर्वप्रथम नामी कर परः प्रत्यय विकारः गमस्तः सी सम नु विसर्जनीय शांतरोपी सूत्र के माध्यम से दंत सकार के स्थान पर मूर्धन्य सकार आदेश होकर कासा योगेच्छा से छा करने पर शब्द बन जाता है गोधुक्षुः, गोधुक्षुः। और यदि आपको स्मरण हो, हमने पूर्व में एक सूत्र पढ़ा है और वह सूत्र कहता था कि जो पहला अक्षर है कवर्ग, कवर्ग का जो पहला अक्षर है उस कवर्ग के पहले अक्षर के बाद सुविभक्ति के होने पर उसको द्वितीय अक्षर अर्थात खावी हो जाता है। कवर्ग प्रथमा सस सेसु द्वितीयो वा। अगर हम इस सूत्र का प्रयोग करेंगे तो सा पर दंत सकार को मूर्धन्य सकार आदेश ना होकर दूसरा प्रयोग हमारा बनेगा गो धुक सु। पहला तो यही बनेगा क्योंकि कवर्ग प्रथमा सस सेसु द्वितीयो वा, यह सूत्र विकल्प से लगता है। तो यहाँ पर गो धुक सु, और जब कवर्ग प्रथमा सस सेसु द्वितीयो वा सूत्र नहीं लगेगा तब फिर हम नामी कर परा प्रत्यय विकारा कमस्ता सी सम नु विसर्जनीय शांतरोपी सूत्र के माध्यम से मूर्धन्य सकार और का सहयोगी छा के माध्यम से गो धुक्षु प्रयोग सिद्ध होता है। इस प्रकार से आज हमने हकारांत मधु ली है और गो दुहे शब्दों की सिद्धि की है। आगे शब्द हमारे बीच में आ रहे हैं मुंह। मुंह शब्द से तू भेदा, मुंह शब्द में भेद है। इसकी चर्चा हम अगले सत्र में आपके बीच में करेंगे। और इस मुंह शब्द में केवल इतना ही अंतर है कि आने वाला अगला जो सूत्र है उसके माध्यम से गकार भी होता है और नहीं तो हसस शांते जाति नाम डा सूत्र के माध्यम से डा भी होता है। यानी कि एक पक्ष में गा आदेश और एक पक्ष में डा आदेश होकर इस मधुल मुंह शब्द की सिद्धि हम आपके बीच में करेंगे। आचार्य भगवंत के इन सूत्रों के माध्यम से मुंह शब्द की सिद्धि हम अगले सत्र में करेंगे। तब तक के लिए जय जिनेंद्र, वंदना, सबका यथा योग अभिवादन।